हलो मित्रों जै माता दी माता राने की कृपा से आसा करते हैं आप और आपके परिवार वाले अच्छे हुँगे सुवश्टों होगे मित्रों मनुष्य के जीवर में ग्रहों की गरनाओं के अनुसार कई प्रकार के महत्पुर्ण गटनाएं जीवर में घटित होती रहती हैं ऐसे में जोति सास्त्र के अनुसार भविस्य में होने बाली विभिन्य घटनाओं का आकलन करके मनुस्य के जीवन में जो सुब घटनाएं हैं उन्हें और जादा सुब बनाया जा सकता है और जो की विभिन्य प्रकार की ऐसी घटनाएं हैं जो की मनुस्य को व्याकुल कर सकती हैं विच्रित कर सकती हैं परिसान कर सकती हैं तो उन घटनाओं में के वदले आप कुछ ऐसे उपायो को करके जीवन को बदल सकते हैं और आने वाले भविस्य को बहत्रिन, सुन्दर और लाप प्रद बना सकते हैं मत्रों योतिस गन्नाओं के अनुसार ग्रोहों के रासियों में परिवर्तन होने की वज़़ से क्रहों में परिवर्तन की वज़े से तथा कई प्रकार के सुब क्रियाकलाफों की वज़े से आप जीवन में लाव की प्राप्ति भी आसानी जे कर सकते हैं मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आपका आने वाला समय कैसा रहने वाला है आज का यह वीडियो आपके लिए बहत्रिन रहेगा क्योंकि जो तिस गर्नाओं के अनुसार हम आपको बताने वाले हैं कि आपके जीवन में कौन सी घटनाए घटित होने वाली हैं किस प्रकार से धन के देवी मातालक्षमी जी को परसन्न कर सकते हैं मातालक्षमी जी और भगवान स्रीहरे विश्नु जी की किरपा से किस प्रकार धन धान्य से आप परिपुर्ण हो सकते हैं जीवर में रुपे पैसे की फ्राप्ती कर सकते हैं कारे वैपार वैवसाइफ लवलाइफ के शेतर में भी किस प्रकार उजवल भविस्य की कामना कर सकते हैं, उजवल सफलताओं को प्राप्त कर सकते हैं और कारे शेतर में जिसमी प्रकार की जोभी प्रिसानिया, तकलिफें और आपको कष्टों का सामना करना पड़ रहा है मत्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखिएगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा गौर से सुनें समझें और वीडियो में बताए गई बातों को आप अपने जीवन में जिसे हद तक अनुसार आप उतारोगे आपको उसी के अनुसार और अपने कर्म के अनुसार अपने भविस्य को सुधारने का मुकावी प्राप्त होने वाला है तो मित्रों आपको बताने वाले हैं कि आज का दिन आपके लिए उन्नती दिलवाने वाला रहेगा आने वाले समय कारिशित्र वेपार लवलाइब के चित्र में आपका बहत्रिन स्थावित होगा आयात नर्यात के चित्र में भी लाब की प्राप्ति होने वाली है जो लोग नौकरी वेसा वाले हैं मित्रों, जिन लोगों का नौक्री लग चुका है, जो लोग नौक्री करते हैं, उन लोगों को कारिशित्र में उन्नती की प्राप्ती होंगी, और तरक्की देखने को मिल सकती हैं, तरक्की मिलती भी देख रही हैं, लेकिन आपको अपने प्रियास को लगातार शफलता की और ले जाने का कारी करना होगा मित्रों आप परिसरान नहों आप बिलकुर भी चिंतित नहों आप अपने दीवन में दिन्चरिया में अपने आपको सम्मिल्ट करके कारिशित्र में काफी बड़ी कुसकबरी को प्राप्त करने वाले हैं जो लोग अविवाहित हैं जिन लोगों के विवाह के मारग में बिबिन्य परकार की घटनाएं बिबिन्य परकार की बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं और वो काफी लंबे समय से प्रियास कर रहे हैं परन्तु फिर भी उन लोगों के विवाह के मारग में आए दिन कोई न कोई बाधायें आ रही हैं वैसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी के स्वामी रासी की प्रिवर्तन होने की वज़े से इस छेत्र में आपको सफलता मिलती हुई दिख रही है मत्रों अगर आप अब विभाहित हैं तो आपके विवाह के बहत्रिन अवसरों की प्राप्ति होंगी, विवाह के बहत्रिन मोके मिलेके और विवाह के एक अच्छा विचार भी आपके मन में आने वाला है, अच्छे परिवारों में आपका विवाह तैह हो सकता है, जिनकी वज़ा से आपके बच्चे का आने वाला का वेवसाय अगर करते हैं अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर विजनस करते हैं तो मित्रों उनके छेत्रों में भी आपको बहुत पड़ा दील मिलने वाला है क्योंकि देव ग्रूब रहस्पती इस समय आपके रासी के इगारवे भाव में गोचर करने वाले हैं रासी के पहले से ज्यादा खुश्चों की प्राप्ती होंगी पहले से ज्यादा आपको धन-धन की प्राप्ती होने वाली हैं बत्रों आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप इस समय किसी पूरानी बात को लेकर परिसान हैं अगर आप किसी पूराने जगडे को लेकर जंजटों को या किसी मद्भेत को लिकर परिसान हैं तो आप परिसान नहों क्योंकि आपकी परिसानी बहुत जल्द भगवान स्रीहरे विश्णुजी दूर करने वाले हैं भगवान स्रीहरी विश्मुजी की कृपा से कारिश्यत्र के साथ-साथ आपको लवलाइब के शेत्र में भी काफी बड़ी और उज्वल सफलता की प्राप्टी होती भी दिख रही है मत्रों इस समय आप किसी पुरानी कलतियों को लोगों के सामने ला सकते हैं या फिर लोग ही आपके पुरानी कलतियों को कुरेद कर निकाल सकते हैं जिनकी वज़ा से आप इस समय परिशानी में फश्वल सकते हैं लेकिन परिशान होने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यह आपके समय परिक्षि की घड़ी चल रही हैं और इस परिक्षा में आप उत्रिन होगे और बहत्रिन सफलताओं को भी प्राप्त कर सकोगे मत्रों अगर आप विवाहित हैं और आपका संतान है तो मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आपको संतान सुखो की प्राप्ती होगे और संतान भी आपका सहयोग करने बाला है माता फिता से आपको पूर्ण सहयोग की प्राप्ति होंगी आप किसी भी कारे को करपाने में आसानी से सक्चम होंगे दोस्तों के साथ आप कहीं घुमने फिरने और किसी नई मनुरंजग कष्टान पर घुमने का प्लान बना सकते हैं परन्तु आपको वेफुजूल के खर्चों पर इस समय लगाम लगाने की जुरुत होंगी बेफुजूल के खर्चे आपके परिसानी को ला सकते हैं बड़ी समस्ताइं खड़ी कर सकता है इसलिए आपको इस समय बेफुजूल के खर्चों को करने से बचने का प्रियास करना होगा आर्थिक इस्तित्यों को बहत्र बनाने के लिए आपको लगतार पर्यास करने होंगे आपके जो कारिशेत्र में शत्रू हैं आपके विरोधी हैं यह जो भी आपके अगेंस्ट हमेशा रहते हैं उन सभी पर आप बिजय की प्राप्ति कर सकोगे और आपका बिजय निश्चित दिख रहा है मतरों आप अपने बुद्धी और चत्रू बुद्धी के कारण उन सभी सत्रों को परास्त कर सकोगे और उन सत्रों की चाल को समझ कर आप अपने जीवन में काफ़े बहत्रिन इस्तियों को प्राप्त कर सकते हैं और लाव प्राप्त कर सकते हैं मतरों आज अगर आप किसी संतान से कोई भी वादा करते हैं तो आप अपने वादे को पूरा करने की अवज से कोशिच करें वादों को पूरा करना आपके जीवन में लाब दिलवाएगा अगर आप वादा करते हैं तो आप वादा भी पूरा खरें नहीं तो आपके संतान नाराज हो सकते हैं मतरों जो लोग बेरुजगार हैं जिन लोगों को रोज़गार की शित्र में काफी मेहनत करने की बाद भी सफलता नहीं मिल रही है या आप बहुत ज़्यादा परिसान हो रहे हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी भी इंटरव्यू में जाने से पहले, किसी भी कारे को कूरा करने से पहले या कहीं भी नोकरी माँगने जाने से पहले आपको एक उपाय करना है आपको गाई को हराचारा जरूर खिलानी है और गाई को हराचारा खिला दें इससे आपके सभी बिगड़े कारी बनेंगे और कारिशेत्र में कौफी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति होने वाली हैं आपके सभी आप घर से बाहर निकलने से पहले मंदिर में जाएं मंदिर में सभी देवी देवताओं को अस्मरन कर लें उनके सामने नत मस्तक होकर परनाम करें और आप अपने काम के बारे में उनसे कहें उसके बाद आप उस कारे के लिए घर से बाहर निकलें ऐसे में आपका काम जरूर ब गनेंगे और आपके जो भी मनों कामनाएं हैं वो अवसे पूरी होगी। कारिशत्र बेपार बेवसाय लवलाइव की शत्र में भी आपको बहत्रिन सफलता की फ्राप्ती होने वाली हैं। खुशियों से भरा रहेगा, खुशियों से मंगल में रहेगा। आपको ग्रिहस्त जीवन में बहुत तो बड़े समस्याओं का समधान मिल सकता है। आपके जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा। कारिशत्र में भी आपको काफी परसंता मिलेगी। आपके मन में कई प् रखने की कोशस करें उनके साथ चिकने चुपुणी बात को करने का फ्रियास करें और जो भी काम मिले उसे सबसे पहले करने का कोशस करें टीम वर्क करने का आप सबसे टीम को कमांड करने की बुद्धी को लाने का फ्रियास आप जरूर करें बत्रों आपका दिन बहतर बने इ सच्ची सर्धा के साथ जैमाता दे अवस्य लिखें आपका दिन सुब हो मंगल कारी हो जैमा विंदु वासने